बात करें यहाँ से अगर एडिबल ऑयल कॉम्प्लेक्स की खाद्य तेलों की, तो देख रहे हैं कि सरसों का अक्टूबर वायदा 8707 पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, सवा एक फीसदी की तेजी है। refined soya तेल का अक्टूबर वायदा 1315 पर है, डेढ़ फीसदी की तेजी के साथ। और सोयाबीन का बात करें तो सोयाबीन का अक्टूबर वायदा इकसठ सौ बत्तीस पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, बासठ सौ का हाई लगा चुका है, सवा दो फीसदी की तेजी सोयाबीन के अक्टूबर वायदे में भी बनती हुई नजर आ रही है। सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे खाद्य तेलों में सरसों की। तो सरसों में हमने इस कारोबारी सप्ताह में सरसों की कीमतों को 8400, 8300 के भी लेवल्स पर जाते हुए देखा था। सीधे 8800 से 8300, 8400 तक टूटती हुई नजर आई थी। वो इसलिए नहीं हुई थी कि जो फंडामेंटल्स हैं वो कमज़ोर हुए थे, दरअसल ऊपरी स्तर से एक मुनाफा वसूली देखने को मिली थी वायदा बाजार के अंदर। और दूसरा, सरसों की जो कीमतें हैं हाजिर मंडियों के अंदर वो भी 9000 के पार जाती हुई नज़र आ चुकी हैं, 9400, 9500 इस लेवल पर देखने को मिल रही हैं, जिसकी वजह से जैसे ही कीमतें तेज हुई सरसों दाने की मंडियों के अंदर तो किसानों ने अपनी सरसों की जो आवकें हैं वो थोड़ी बढ़ा दी थी। किसान ज़्यादा सरसों लेकर आने लग गए थे और जब ज़्यादा आवकें हुई तो सरसों में एक हल्का सा नरमी का रुझान देखने को मिला था, क्योंकि आवकें ज़्यादा हो गई थी, जिसकी वजह से इसका असर घरेलू वायदा बाज़ारों पर भी पड़ता हुआ नजर आया और दूसरा प्रॉफिट बुकिंग भी बनती हुई नजर आई। तो दोनों का ही इम्पैक्ट हमने वायदा बाज़ारों की कीमतों पर आते हुए देखा था, जिसकी वजह से सरसों में एक हल्की फुल्की गिरावट दर्ज की गई थी। ओवरऑल रुझान सरसों की कीमतों में तेजी का ही है। आपको बता दें कि सरसों का स्टॉक बहुत ही कम बचा है, लगभग 30 लाख टन का स्टॉक बचा हुआ है अभी पूरे देश भर में, जिसमें से भी जो खपत अभी भी जारी ही है। और जो बाज़ार के बड़े जानकार हैं सरसों के, वो भी सरकार को यही सलाह दे रहे हैं कि सरसा कि सरकार को वक्त रहते सरसों की बिजाई, सरसों की अगली बिजाई के लिए जो नया अगला सीज़न होगा उसके लिए अभी से ही बीज के पुख्ता इंतज़ाम कर लेने चाहिए, जिससे कि सोयाबीन के बीजों की किल्लत वाला हाल सरसों के बिजाई के वक्त ना हो कि बीज है नहीं और किसानों को महंगे दाम पर बीज लेकर बुआई करनी पड़ रही है। और जब खरीद और जब बिकवाली का समय आता है, अपनी उपज बेचने का समय आता है mandi में, तब आयात करके किसानों के जो रेट हैं उपज के वो गिरा दिए जाते हैं। इसलिए जो बड़े विशेषज्ञ हैं सरसों बाज़ार के, वो पहले ही बता रहे हैं, पहले ही सलाह दे रहे हैं सरकार को कि पहले से ही अपना इंतज़ाम करके रखे। और दूसरा जो किसान है वो भी मंडियों के अंदर अब एक बार फिर से सरसों की आवकें कम लेकर आ रहे हैं, उपज कम लेकर पहुंच रहे हैं, जिसकी वजह से सरसों की कीमतों में तेज़ी देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि सरसों की कीमतें जानकार अभी बता रहे हैं कि सरसों की कीमतें 9000 तक जाती हुई नज़र आ सकती हैं।
हाजिर बाज़ारों में हमने पहले ही देख लिया, वायदा में भी जानकार अभी यही उम्मीद लगा के बैठे हैं। ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि वायदा बाज़ारों के अंदर भी सरसों की जो कीमतें हैं उनमें तेज़ी दर्ज की जा सकती है, 9000 तक जाता हुआ नज़र आ सकता है सरसों का वायदा बाज़ार। और अगर जैसे कि हम देख रहे हैं कि हाजिर के अंदर सरसों की कीमतें फिर से बढ़ चुकी हैं, लगातार बढ़ोतरी ही देखने को मिल रही है, घट नहीं रहा है सरसों का दाम। इसकी वजह से जो सरसों तेल है वो भी और महंगा होता हुआ नज़र आ सकता है। और अगर जो अभी इस समय देश में सरसों का स्टॉक मौजूद है जो कि 30 लाख टन का है, अगर वो भी ख़त्म हो जाता है या फिर उसमें भी किल्लत महसूस की जाती है, धीरे-धीरे ज़्यादा खपत बढ़ती है, तो जो सरसों का तेल है वो और भी ज़्यादा महंगा बिकता हुआ नज़र आएगा। एक बार फिर से देखेंगे कि 200 रुपये के पार एक बार फिर से सरसों तेल जाता हुआ नज़र आएगा। तो सरसों में ओवरऑल रुझान अभी तेज़ी का ही है। और जिस हिसाब से इस बार किसानों को सरसों के दाम मिले हैं, किसानों का रुझान सिर्फ अब जो है, जो फोकस है किसानों का, पहले गेहूं और धान पर ज़्यादा रहता था कि अनाज है, नकदी फसल है तो नकदी आ जाएगी। अब किसानों का जो रुझान है वो तिलहन फसलों पर भी जुड़ा है की ओर बढ़ा है। और जो हाल फिलहाल में मंडियों में वायदा में कीमतें देखने को मिल रही हैं सरसों की, अब उससे ऐसा ही अनुमान लगा रहे हैं बाज़ार के बड़े जानकार कि सरसों की जो अगली बुआई होगी उसके अंदर इजाफा देखने को मिल सकता है। अगली सी, अगले सीज़न में सरसों की जो बुआई होगी वो लगभग दोगुनी होती हुई नज़र आ सकती है। तो कीमतें अच्छी मिलने के साथ साथ किसानों को दोगुनी तीन गुनी कीमतें मिलने के साथ साथ जो भारत है वो भी खाद्य तेल की कीमत, खाद्य तेलों के अंदर आत्मनिर्भर की ओर बढ़ता हुआ नज़र आ पाएगा और ये किसानों की मेहनत का नतीजा होगा।